हाई फ्रेंट्स कैसे आप सब उम्मीद करते हूं आप सब अच्छे से होंगे खुश होंगे और स्वस्त होंगे तो आज मैं आपके लिए लिए एक मेकप वीडियो जो कि इसे 5 मिनट्स का और इसमें मैं आपको बताऊंगी कि नो मेकप मेकप लुक कैसे क्रिएट करना है वह भी सिर्फ पांस से 6 मिनट में बिना किसी बहुत अधिक महंगे टूल्स और टेक्नीक को यूज करे हुए सिर्फ अपने हाथों से तो फिरंस तेख जानने के लिए और देखने के लिए कि कैसे कर सकते हम इंपक लोग 5 मिनिट्स को मोटिवेट करें तो चलिए चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ तो फिरंस ये मैं यूज कर रही हूं मैक का बेस प्राइमर अपने फेस पर इसको लगाने से पहले आपको बता दू मैंने अपना फेस पूरी तरीके से क्लीन कर लिया था टोन कर लिया था मॉस्चिराइज करने के बाद मैंने संस्क्रीम भी अच्छे से लगाने के एक से दो मिनट के बाद ये बेस प्राइमर यूज कर रही हूं यह मैक का प्रेंस और इसको लगाने का में परपिस है कि फांडेशन अंदर पेनेट्रेट करके हमारी स्किन को डामेज ना करें बिल्कुल भी अफ्र करने के लिए मैं इसको यूज करती हूं अगर आपकी स्किन टून जो भी लोग यह देख रहे हैं और जिनकी स्किन टून मेरे जैसी है वह एकदम आग बंद करके यह यूज कर सकते हैं यह बहुत अच्छा कवरेज देता है और करेक्टर या कोई भी कोई भी प्रॉड़क् जाए ना कि एक साथ बहुत सारा लगा लें क्योंकि एक बढ़ अगर पिकड़ता है वाई चांस तो आपके पस कोई भी आप्शन नहीं रहता है सिवाए चेहरा दून लें के देखिए मैंने लगा लिए इसको बहुत जादा प्रेशर नहीं देना है हलके हलके लगा कि बस देना है थोड़ी देर अब देख रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा फेस माउथ एरिया का जो है वहां पर पिग्मेंटेशन थोड़ा सा कम ज्यादा देख रहा था मतलब कवरेच अच्छे से नहीं हो रही तो मुझे लगा तो फिर मैंने थो ऐसा और लिया और उस अब यूज़ कर रही हूँ फांडेशन जो की है हुडा ब्यूटी का फॉकस फिल्टर फांडेशन और शेट बटट पिकन फ्रेंस फांडेशन की सबसे बात है कि यह है फुल कर पेंडैशन लेकिन इसमें सबसे खराब बात भी है क्यूंकि करेंशन बहुत जल्दी से ड्रा तो बड़ा पैची सा लगेगा इसलिए कभी भी आपको अगर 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 से फांडेशन लगाना है तो यूज दिस में इससे क्या होगा कि आपका फेस कभी भी पैची नहीं लगेगा और फ्रेंट्स कोई भी क्रेम बेस फांडेशन लगाने से पहले प्लीज पीज यह ध्या ब्लेंड कर जाएगा आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इसमें अप देख सकते हैं कि मेरे को हलकी मेहनत करनी पड़ी है क्योंकि मैं जल्दी में थी और मैं पुछ भी मिक्स करना भूल गई जिसकी वज़ए से हलका सा ड्राइब हो गया है यह बहुत जल्दी ड्राइ जो भी क्रेम बेस फांडेशन अगर आप यूस कर रहे हैं तो वह बहुत जल्दी ड्राइब होते हैं तो आल्वेस प्रिफर इधर वाटर बेस फांडेशन और इफ यूर यूजिंग दी हाई कवरेश फांडेशन प्लीज मिक्स सम सिरम सम मॉस्ट्राइजर ओयल को कुछ भ अगर आप इसमें एक चीज और नोट करेंगे कि मैं सिर्फ एक या दो ब्रश करूंगी और उसी को दबाते पतला करके जैसी रिक्वार्मेंट्रों कि उसका यूज करूंगी तो फिरिंस ब्रॉंजर का काम होता है हमारे चेहरे को डिफाइन करना कर आप देखेंगे तो हलक जिनको भी लगता है कि मेक अपके बहुत सारे ब्रेश चाहिए बहुत सारा समान चीज वह एक दम घलत हैं आपके पर थोरे समान में भी आप बहुत अच्छा में कर सकते हो तो यह देखें इसमें मैं यही दिखाना चाहरे हूं कि मैं सिर्फ एक ब्रॉष रोगी उस्पर लुक शॉट आफ में क्रियेट कर रही थी तो इसमें बहुत लाइट सा मैंने ब्लश अपलाई कि और हलका सा हाइलाइटर हाइलाइटर को आपको नहीं माना आप बिल्कुल मत लगाई है मुझे बहुत पसंद है तो मैं उसको स्किप कभी भी नहीं करती है हलका सा मैंने ची आपको एक अलग सा हाइलाइट देगा जो हमें नहीं चाहिए था इसके लिए मैंने यूज किया है ब्राउन कलर का आई शेडव एक दम आख के अंदर जो वाटर लाइन उस पर नहीं लगाना उससे नीचे लगाना है फ्रेंड समेशा ध्यान रखना और इसको मैं आई- प्रेंटे तक तो टीका रहता है अब याई-शेडव लगाने के बाद फ्रेंच मैं यूज करूंगी मस्कारा में सारी लिप्स्टिक यह यूज करूंगी आई-शेडव के तोर पे कि मुझे लगाने के बाद ऐसा लगए कि मुझे थोड़ा सा लगाना चाहिए कुछ आग और आई शेड़ो मने लगाया नहीं था तो मने लिप्स्टिक यूज कर लिए अपनी यहीं लिप्स्टिक में लिप्स पे भी यूज करूंगी यह थी सब भी साच्य और लॉर्यल के कॉलाबरेशन में जो लिप्स्टिक लॉंच हुई थी वो इसका शेड़ प्यूर गाने इस इस जस आउसम प्रोटक्ट अप तिल नौ कि इसमें प्राइमर और मस्कारा दोनों एक ही साथ मल जाता है तो आपको अलेक्स लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और प्राइमर लगाने का में रीजन ही रहता है जिनकी भी ऐलेशिस कम है वह प्लीज प्राइमर यूज करके म लमस्कारा आप हमेशे ट्राइ कर सकते हैं बहुत अच्छा है तो फिरंस यह देखे मेरी आईज वाइस हो गई थी अब इसके बाद मैं अपना हैर्स करोंगी आईब्रो करूंगी और लिप्स्टिक लगाऊंगी तो सब करने के बाद हैरस्टाल अभी मैंने नहीं किया फ्र अब यह है मेरा फाइनल लूग जो कि एक सिंपल सा लूग है अपको पसंद आया हो यह लूख अपने देखा कि मैंने कैसे मेक अप्रेयेट किया होपुली आपको यह पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब और अगर उस पर आपको व्लॉग बना के दे पाहूं चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं में नेक्स व्लॉग में बाइए